हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस official channel HP YouTube classes में। दोस्तों आज एक और शानदार क्लास के साथ आज की क्लास को शुरुआत करने चल रहा हूं। दोस्तों आज की क्लास देखना आप लोग के लिए बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों आज मैं आप लोग को पूरा हिंदी का 16 फरवरी 2023, 16 फरवरी दोस्तों 2023 का पेपर होने जा रहा है, वहाँ का आज का हिंदी का पूरा पेपर हल हल कराने चल रहा हूं। दोस्तों यदि आज का पेपर आप देख लेते हैं दोस्तों, यही पेपर आपके जो 16 फरवरी का पेपर होने जा रहा है दोस्तों, वहां से ये क्वेश्चन जरूर आएगा। ठीक है, तो दोस्तों यही model paper अगर आप लोग देख के चले जाएंगे तो यकीनन बता रहा हूं कि आप लोग को कोई भी रोक नहीं सकता है। दोस्तों 70 में आपको 70 नंबर आपका पक्का है दोस्तों, आज आपका वीडियो में आ जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना दोस्तों, मैं आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूं। ठीक है, आप लोग से भाई निवेदन करता हूं कि आज की वीडियो पूरी ज़रूर देखना। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास की। तो दोस्तों आप लोग ये जानते हैं कि जो सबसे पहले आप लोग को संदर्भ लिखने के लिए आता है, उसका हम संदर्भ कैसे लिखते हैं ये आज आपको हम बताने चल रहा हूँ। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें यहाँ से, देखिए ये लिखा रहता है निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इस तरह से यहाँ से आप लोग को क्या लिखना रहता है, आप देखिए यहाँ सबसे पहले आपसे क्या पूछता है दोस्तों कि संदर्भ लिखिए, फिर उसके बाद कहता है रेखांकित अंश की क्या कीजिए, व्याख्या कीजिए। उसके बाद कहता है उपयुक्त गद्यांश में आपकी और सारी विशेषताओं का उल्लेख करना रहता है। तो चलिए दोस्तों वही चीज़ आज आपको हम बताने वाले हैं। दोस्तों आज देखिए यहाँ से आपको कॉपी इस तरह से लिखना है बोर्ड परीक्षा में। यदि आप इस तरह से कॉपी लिख देते हैं बोर्ड परीक्षा में, मैं बता रहा हूँ आप लोग को बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। ठीक है, यहाँ लिखेंगे प्रश्नोत्तर नंबर वन का का लिखेंगे। ठीक है, फिर यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं क्या चीज़ लिखना, संदर्भ। दोस्तों तो संदर्भ में क्या लिखेंगे, ध्यान से देखिए। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य संकलन गद्य खंड में संकलित। ये देखिए आपको यहाँ पर दो कलम का इस्तेमाल करना है, ये चीज़ आपको नीली से लिखना है, बाकी ये चीज़ जो पार्ट से लिया जाएगा दोस्तों उसको आपको हाईलाइट करना होगा, काली पेन से ही लिखना होगा। भारतीय संस्कृति नामक के पाठ से लिया गया है, इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन यदि आप लोग इतना तैयार कर लेते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। ठीक है, चलिए अब आगे हम देखते हैं इसका हम संदर्भ कैसे, संदर्भ हो गया दोस्तों, अब व्याख्या हम कैसे करते हैं इसको देख लेते हैं जल्दी से। ठीक है, तो दोस्तों व्याख्या में क्या करना है आप लोग देखिए यहाँ पर लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। दोस्तों ऐसा ही पेपर आपके सॉरी ऐसे ही कॉपी दोस्तों अगर लिख देते हैं आप लोग को बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। और आज आपको हम पूरा सिलेबस सॉरी पूरी जो model paper है वो आपको आज हम हल करा रहे हैं। देखिए लिखा जाता है, प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक कहता है कि हमारे देश में प्राचीन काल से ही नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत प्रवाहित होता है, होता आया है, है। उस प्रवाह को हमने अपने बीच साकार रूप से चलते फिरते हंसते रोते भी देखा है। उस प्रवाह ने हमारे आमत्व अमरत्व की याद दिलाए दिलाकर हमारे मातृ प्राय शरीर में भी नई ऊर्जा का संचार भी किया है। उदाहरण थे महात्मा गांधी जैसे महान विभूति, महात्मा गांधी जैसे महान दोस्तों बात करें विभूति ने भारत को उसकी अमरत्व का फिर से स्मरण कराया। दोस्तों इसी तरह से आपको दोस्तों लिखना है इसका क्या व्याख्या, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग इस क्लास को पूरा देखना दोस्तों, आपको समझ में आएगा। चलिए आगे हम देखते हैं इसके आगे और आपको क्या लिखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए देखिए उसी में से आपको ये आगे आपको लिखना है। उसके बाद आपका जो दोस्तों उसका जो तीसरा पॉइंट रहता है उसमें आपका जो संदर्भ अर्थ लिखना रहता है। देखिए लिखा है इसमें आपको क्या लिखना है, सा नंबर में कहता है लेखक का प्रमुख संदेश यह है कि अमृत तो आध्यात्मिक चेतना है, सत्य और अहिंसा में पूर्ण आस्था है, एकत्व की भावना ही है जो हमारे अस्तित्व को कायम रखते हुए रखे हुए है। सत्य और अहिंसा प्रमाणित मात्र के लिए आवश्यक है। उसके बाद एक क्वेश्चन और इसमें रहेगा आपका द नंबर। तो द नंबर में लिखना है दोस्तों, नैतिक एवं आध्यात्मिक स्रोत द्वारा ही हमारे मातृ शरीर में नए प्राणों का क्या होता है, संचार हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ से लिखना है, ठीक है। उसके बाद इसमें आपको दो लिखना रहता है, ठीक है, दो सॉरी दो आता है, दो में से दोस्तों आपको सिर्फ कितना लिखना है, एक का उत्तर देना रहता है, ठीक है। चलिए उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। चलिए भाई देखते हैं। अब उसके बाद बात करें दोस्तों हमारा जो दूसरा क्वेश्चन रहता है वो क्या कहता है। दूसरा क्वेश्चन आपका बात करें काव्य संकलन से रहता है, तो दोस्तों वहां से आपका ये संदर्भ भी आपसे सबसे पहले क्या रहता है, लिखने के लिए आता है, ठीक है। क्या लिखने के लिए आता है, पहले संदर्भ लिखने के लिए आता है। तो दोस्तों उसका भी संदर्भ हम कैसे लिखते हैं थोड़ा से हम देख लेते हैं, ठीक है। जैसे अगर पेपर की बात करें, ये देखिए लिखा है ध्यान से देखिए इधर भाई सब लोग, लिखा है कि निम्न पद्यांशों में से किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। ठीक है, कहता है किसी एक की संदर्भ सहित क्या कीजिए दोस्तों, व्याख्या कीजिए। फिर उसके बाद आगे अगर हम बात करें तो ये देखिए लिखा है शीश जटा उर बाहु विशाल। अब उसके बाद इसमें आपको देखिए पूरा इसका दिया रहता है, तो आप लोग आसानी से दोस्तों क्या करेंगे, लिख लेंगे। कैसे, संदर्भ में क्या लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्यखंड में संकलित पद शीर्षक से उद्घृत है, जो महाकवि सूरदास द्वारा, ठीक है, ये चीज़ आपको अंडरलाइन जरूर करना है, द्वारा रचित सूरसागर, सूर्य सागर महाकाव्य से लिया गया है। ठीक है, यदि दोस्तों ऐसे ही कॉपी लिखेंगे आप लोग बता रहे हैं बहुत अच्छा नंबर आपका आएगा पेपर में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए ये तो आपका संदर्भ रहा। अब यहाँ से हम लिखेंगे क्या भाई, प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग में क्या लिखेंगे, कंस को मारकर श्री कृष्ण मथुरा चले, मथुरा में रह गए हैं, वहाँ ब्रज की याद आ रही है और उद्धव से इसकी चर्चा करते हैं। और वहाँ दोस्तों अपने जो कृष्ण भगवान होते हैं उनका जो सबसे प्रिय मित्र होते हैं उद्धव से अपने चर्चा करते हैं। क्या कहते हैं, हे उद्धव मुझे ब्रज के सुख याद आ रहे हैं, हे उद्धव मुझे ब्रज के सुख याद आ रहे हैं, वे भुलाए नहीं जाते। आज मुझे वृंदावन गोकुल के वन वन वाटिकाएं घने कुंजों की छाया सभी के सुख सता रहे हैं। प्रातःकाल मैं माता यशोदा और नंद बाबा को देखता था, देखकर बड़ा ही सुख पाता था, दर्शन करके अनंतता आनंद प्राप्त करता था। तो दोस्तों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये आप लोग वेरी इंपॉर्टेंट करके लिखना, क्योंकि ऐसा ही क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा। आगे देखिए और क्या लिखा है, माता यशोदा माखन रोटी सजाकर बड़े प्रेम से खिलाती थी और मैं नित्य गोपियों ग्वालों के बच्चों के साथ खेल खेल कर सारा दिन व्यतीत कर, आ, कर दिया करता था। सूरदास जी कहते हैं कि ब्रजवासियों का जीवन धन्य है, जिनके साथ ब्रज बल, बलराम भगवान हंसा खेला करते हैं। दोस्तों इतना ही आपको लिखना है, इतने से ही आपका पूरा नंबर मिल जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं और आपको कैसे लिखना है। ठीक है भाई, चलिए उसके बाद फिर हमारा जो अगला नंबर आता है वो आपका आता है क्या दोस्तों, जीवन परिचय लिखने के लिए आता है। क्या आता है दोस्तों, जीवन परिचय। तो दोस्तों जीवन परिचय में भी आपको कई सारे लेखकों के नाम रहते हैं। ठीक है, कई सारे लेखकों के नाम रहते हैं, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय एवं उनकी उनकी किसी एक रचना का नाम लिखिए। तो दोस्तों यहाँ से आपको कितने नंबर मिलेंगे, तीन नंबर आपको मिलेंगे। जैसे हमने देखा यहाँ पर आपका क्या है, जयशंकर प्रसाद। चलिए जयशंकर प्रसाद का हम जीवन परिचय आपको दिखाते हैं। ठीक है भाई, ध्यान देखिए, समझ में आ जाएगा जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय। देखिए लिखा है, यहाँ आप लिखेंगे काली पेन से लिख देंगे, यहाँ पर सत्तर नंबर डाल देंगे बढ़िया बाकायदा। तो दोस्तों आप लोग को एग्जाम ना बढ़िया नंबर जरूर देगा। लिखा है जयशंकर प्रसाद जी का जन्म 30 जनवरी सन अठारह सौ नवासी ईस्वी को उत्तर प्रदेश के काशी शहर में हुआ था। इनके पिता का नाम देवी प्रसाद था, जो एक साहित्यिक साहित्यिक थे। इस प्रकार प्रसाद जी को जन्म से ही साहित्यिक वातावरण प्राप्त हुआ। बचपन में ही इनके माता-पिता का देहांत हो जाने के कारण इनकी शिक्षा दीक्षा का प्रबंधन इनके बड़े भाई श्री शंभुनाथ जी ने किया। क्वींस कॉलेज में क्वींस कॉलेज में प्रवेश पाने के बाद भी इनका मन वहाँ नहीं लगा। आगे देखिए आपको दिखा रहे हैं, चलिए भाई आगे। तो आगे देखिए लिखा है, और घर पर ही योग्य शिक्षकों से अंग्रेजी और संस्कृत का अध्ययन करने लगे। ठीक है, किंतु किंतु शीघ्र ही बड़े भाई की मृत्यु भी हो गई। इन्होंने तीन शादियां की और तीनों पत्नियों की आसमरा मृत्यु हो, हो आसमरा मृत्यु हो गई। फिर छोटे भाई की मृत्यु हो गई। आ, इन सब की वजह से प्रसाद जी आ, अंदर ही अंदर टूट गए और संघर्ष और चिंताओं से स्वास्थ्य को बहुत हानि हुई, बहुत हानि हुई और ये क्षय रोग से पीड़ित हो गए तथा पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को मात्र सैंतालीस वर्ष की आयु में ही इनका क्या हो गया दोस्तों, निधन हो गया। अब ये रहा इनकी जीवन परिचय। तो आगे हम देखेंगे इनकी रचना कैसी है। ठीक है, रचनाएं देखिए, नाटक चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुवस्वामिनी, विशाल, विशाख, राजसी, काम, काम, कामायन, हाँ, ये इनकी सारी क्या थी दोस्तों। आ, सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ बनता है एक घूंट। तो ये इनकी क्या थी नाटक, कहानी संग्रह, प्रतिध्वनि, छाया, इंद्रजाल, आ आकाशदीप, ये सारी इनकी थी। काव्य, कामायनी, झरना, लहर और आंसू। भाषा एवं शैली, प्रसाद जी की जो भाषा शुद्ध सरल साहित्यिक खड़ी बोली थी दोस्तों। ये रहा इनका आ, जीवन परिचय दोस्तों। उसके बाद फिर आगे हमारा जो आता है वो आपका काव्य संकलन से आता है जीवन परिचय लिखने के लिए, वो आपको हम दिखा रहे हैं, ठीक है। चलिए जो अगला आपका पॉइंट मिलता है, देखिए जीवन परिचय। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग का अगला जो जीवन परिचय लिखने के लिए आता है, जैसे ये खा नंबर में, दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं ना खा नंबर में, तो निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक रचना का नाम लिखिए, जैसे तुलसीदास, सूरदास, बिहारी। तो चलिए देखते हैं हम आपका बिहारी लाल का जीवन परिचय, ठीक है। चलिए ये देख लेते हैं, ध्यान से देखिए, क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। लिखा है प्रश्नोत्तर नंबर तीन, ये आपका रहेगा, जो भी हो आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ लिखेंगे बिहारी लाल। बिहारी लाल रीतिकाल के प्रमुख कवि माने जाते हैं। इनका जन्म ग्वालियर के निकट वस, बसुआ गोविंदपुरम नामक गांव में सन पंद्रह सौ पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी को हुआ था। इनके पिता केशवराम गोविंदपुर गांव के आ, एक प्रसिद्ध व्यक्ति माने जाते थे। बिहारी लाल जी राजा जयसिंह के दरबार में चले गए। दोस्तों इस तरह से अगर देखेंगे तो इनका जीवन परिचय पूरा आप देख सकते हैं, ठीक है। ये तो यहाँ रचनाएं इनकी बिहारी लाल जी की एक मात्र रचना है बिहारी सते सही। चलिए आगे आपको दिखाते हैं। फिर देखिए इनकी जो शैली होती है, ठीक है, ये शैली इनकी थी दोस्तों। तो आगे हम देखेंगे अगला जो हमारा एक आता है संस्कृत का श्लोक लिखने के लिए आता है, ठीक है। प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत काव्य से अंतर्गत भारतीय संस्कृत नामक पाठ से लिया गया है ये। तो उसके बाद इसका अनुवाद क्या रहता है, जो आप दोस्तें देखें ना, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, वही है, ठीक है। सब सुखी हो, सब रोग रहित हो, सब कल्याण को देखे, कोई भी दुख का भागी ना हो। उसके बाद एक आपका आता है दोस्तों श्लोक लिखने के लिए, क्या आता है, श्लोक लिखने के लिए आता है। तो वो देखिए हमने श्लोक लिखा है, ये आपको यहाँ से कितने अंक मिलते हैं, दो अंक मिलते हैं। मरणम सॉरी बंधनम मरणम वापि जयो वापि पराजयः आ उभयत्र समो वीरः वीर भवो ही वीरता, ये आप लोग का। तो दोस्तों इसी तरह से आप लोग अगर पूरी कॉपी लिख देंगे तो आप लोग बता रहे हैं बहुत अच्छा नंबर जरूर मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आपको दोस्तों दो आपके संस्कृत के प्रश्नोत्तर लिखने के लिए आते हैं, ये देखिए इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद आपका जो व्याकरण से आता है दोस्तों, आ, करुण रस, क्या आता है, करुण रस। करुण रस का अस्थायी भाव शोक है, यही शोक नामक अस्थायी भाव विभव अनुभव और संचारी भावों से संयोग करता है तो वहाँ करुण रस की क्या होती है, निष्पत्ति होती है। इसका जो एग्जाम्पल बनता है आप लोग देख सकते हैं बढ़िया से, सबसे इम्पोर्टेंट बढ़िया है ये एग्जाम्पल।
देखिए, मणि खोए भुजंग सी जननी फन सा पटक रही थी शीश, अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। ये तो उसके बाद फिर अगला आपका जो आता है वो देखिए क्या होता है, ठीक है। फिर आगे अगर बात करें तो आप लोग का जो अलंकार आता है, देखिए ये अलंकार रूपक अलंकार, जहाँ उपमेय में उपमान का भेद आ रहित आरोप किया जाता है, अर्थात उपमेय प्रस्तुत और उपमान अप्रस्तुत में अभिन्नता प्रकट की जाए, वहाँ रूपक अलंकार होता है। जैसे हर जननी मैं बालक तेरा, ये आपका हो गया, ठीक है। उसके बाद रोला सोरठा में से एक आता है तो रोला आप लिख सकते हैं। यह चार पंक्तियों वाला सम मात्रिक छंद होता है, इसमें आठ चरण होते हैं, इनके प्रत्येक चरण में ते ग्यारह तेरह या से चौबीस मात्राएं होती हैं। ये इसके एग्जाम्पल हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसी तरह से आप लोग को काफ़ी पूरा दोस्तों क्या करना है, लिखना है, ठीक है। आगे आपको हम दिखा रहे हैं, देखिए। उसके बाद आपको अगर बात करें जो प्रत्यय होता है, ये प्रत्यय और उपसर्ग होता है, ठीक है, ये है। तो ये देखिए, उसके बाद समास विग्रह, ठीक है, यही सारे चीज़ आपके पेपर में दोस्तों आएगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग बढ़िया से खूब तैयार कर लीजिए, आपका एग्जाम अच्छे से निकल जाएगा। फिर उसके बाद आपका जो आठवां क्वेश्चन रहता है दोस्तों, वो रहता है जो आपका अग्र पूजा से, ठीक है। अग्र पूजा से प्रथम सर्ग आ, रंगशाला में कर्ण का आपका व्याख्या करना है, ठीक है। जैसे लिखा है ना, कुंती को सूर्य के वरदान से आ कौमारावस्थ में ही एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। ये सारी चीज़ द्वितीय वर्ग आप लोग ये देख सकते हैं दोस्तों। अगर इस तरह से आप तैयार कर लेंगे तो आप लोग का बहुत ही अच्छा पेपर जाएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं जल्दी से, ये तो ये रहा आपका, ठीक है। तो इसी तरह से आपका पूरा पेपर दोस्तों तैयार करा दिए। मैं चाहता हूं कि इस पेपर को आप लोग बढ़िया से देख लीजिए, आप लोग का पूरा नंबर जरूर आएगा, ठीक है। चलिए बस आज के लिए इतना ही, आगे मिलते हैं फिर।